हाय फ्रेंड्स, आज हम बनाने जा रहे हैं आंवले का मुरब्बा। तो मैंने यहाँ आंवला लिया है और इसे अच्छे से धोकर इसे साफ़ कर लिया है। अभी सर्दियाँ है तो मार्केट में ये आसानी से मिल जाता है, तो आप ज़रूर लाकर इसे घर पर ट्राई करें। आपको तो इधर मैंने पैन गर्म होने के लिए रख दिया है। एक गिलास मैं इसमें पानी डालूँगी। तो आंवले को हमें स्टीम करना है, तो इसके लिए मैंने एक गिलास पानी डाला है। यहाँ मैंने स्टीम करने के लिए ये गेहूँ चालने वाला मैंने लिया है जाली, और इसे हम इसमें डाल देते हैं। इसके ऊपर से मैं हम इसमें आंवले को रखेंगे और पंद्रह मिनट के लिए इसे भाप से पकने के लिए ढक देते हैं। तो यहाँ पंद्रह मिनट हो गया है, आंवला भी हमारा पक गया है। ये आप देख सकते हैं इसमें दरारें आ चुके हैं, तो बिल्कुल ही अंदर तक पक गया है। तो अब हम इसे एक प्लेट में निकाल लेते हैं। तो यहाँ मैंने इसे एक प्लेट में रख दिया है। तब तक हम चाशनी बना लेते हैं। तो यहाँ पर हमने एक कप चीनी डाला है और एक कप यहाँ पर हम पानी डालेंगे। और इसे ढक्कन से हम ढक देते हैं और इसमें अच्छे से उबाल आ गया है। तब हम इसमें कटा हुआ इलायची डालेंगे। यहाँ मैंने दो तीन इलायची को कूट लिया था और थोड़ा सा मैंने यहाँ येलो फूड कलर डाला है। अगर आपके पास है तो आप डालिए, या तो इसके बिना भी आप चाशनी तैयार कर सकते हैं। और बीच बीच में आप इसे इस तरह से चेक करते रहे कि यह पक गया है या नहीं। हमें ये थोड़ा पक गया है, लस लस जैसा हाथों पर लग रहा है। तो हमारा चाशनी तैयार हो गया। तो हम इस तरह फॉर्क से इसे छेद कर लेते हैं कि ताकि आंवले के अंदर चाशनी है जो आसानी से घुस जाए। इसी तरह से हम सारे आंवले में छेद कर लेंगे। स्टीम होने के बाद आंवला है जो आसानी से अंदर से तक ये छेद हो जाता है। तो मैंने यहाँ सारे आंवले को कर, तैयार कर लिया। चाशनी भी यहाँ हमारा तैयार हो गया है। तब हम आंवले को इसमें डाल दिए हैं। दस पंद्रह मिनट तक ले इसमें पकने देते हैं।
तो हम 20 मिनट हो गया है चाशनी में आंवले को पकते हुए। अब हम इसे गैस को बंद कर देते हैं। ऐसे 10 से 12 घंटे के बाद आपको दिखाते हैं। यहाँ पर 10 से 12 घंटा हो गया है और चाशनी भी अच्छे से इसमें घुस गया है। तब मैं आपको सर्व करके दिखाती हूँ। ये खाने में बहुत ज़्यादा स्वादिष्ट लगता है। आप इसे दो से तीन तीन दिन के बाद खाएँ तो और भी ये स्वादिष्ट लगता है। ताकि इसे आप चाशनी में ही रहने दें, ताकि अंदर तक इसका चाशनी जाए और खाने में ये टेस्टी लगे। तो आप भी इस रेसिपी को घर पर ज़रूर ट्राई करें। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो मेरे चैनल को आप सब्सक्राइब करें और मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएँ। Thank you.